असलाम अलेकुम फ्रेंड्स के समय ठीक हैं तो आज हम पढ़ेंगे आजान नजम जो अलामा एकबाल ने लिखी है आए शुरू करते हैं आउजबिल्लाही मिन शेतानुरजीम बिसमिल्लाखनुरहीम कहते हैं एक राद सितारों से क्या नजम सहर ने आदम को भी देखा है किसी ने कभी बिदार तो नजम कहते हैं सुबा के सितारे को आदम यानि इनसान बिदार कहते हैं यानि उठावा जागा हुआ कह रहे हैं इसका मत्ब यह है कि इसकी तश्री यह है कि एक राध सितारों से कहा नज़ यानि कि जो सुबा के सितारे हैं उन्होंने कहा राध के सितारों से कि इनसान जो सारा दिन घूमते पड़ता है कभी उसको उठावा देखा है कि इंसान तो रात में सो जाता है वो कभी सुबह उठा है तो यह इसमें बात कर जा रही है तो अब जैसे के हम कहते हैं हम तो यह करते हैं वो तो करता नहीं है तो यह कुछ ऐसे इसमें बात की जा रही थी अब यहां पर है सेकंड शेयर कहने लगा मारीख और कहने लगा मारीख अदा फहें है तक्दीन है नीन उसी छोटे से वितने को सदादार मारीख कहते हैं सयारा कि यहां पर इंसान की बात की गई है सयारा कहता है अदा फहें का मतलब है तक्दीग की अगर उसको पता लग जाए कि अगर उसको पता लग जिया कि किपने फाइदे हैं रात को जागने किया अल्ला की भादत किये तो फिर वह अपने खाजाने निकाल ले जहरा कहा और कोई बात नहीं इस करमा को जहरा कहते है सेयारा करम कहते हैं कीड मैकोड़े तालुक जहरा ने कहा और कोई बात नहीं इस कर्म हिश्भ को और से इन सब की इन सब की एग्जैम में जह है वो तश्रिया नहीं आती इनका आता है मरकजी ख्याल तो मैं इस मरकजी ख्याल को डिसकस कर लेता हूँ मरकजी ख्याल है एक तो मरकजी ख्याल गादू के इस नजन में जो है वो शायन ने नमाद फजर में उटने की तरकीं की है एक मरकज के लिए भी होता है कि इकपाल का दौर वो दौर था जब मुस्मानों पर हर जानिब से तबाई हो बरबादी के बादल मन डा रहे थे गैर कुमाम उन्हें तबाह करने के लिए मुश्टा यानि यानि इकटा हो चुकी थी मुस्मान सियासी माशी इखलाकी और माशारती जवाल का शिकार थे और इनमें गम गुस्टा और मायूसी की कैफियत पाई जाती थी ऐसे में इकपाल ने अपने शायरी के जरिए मुस्मानों को इनकी खुई हुई अजमत याद यहलाने की कोक्शिश की और इनकी एसास दिलाया के वो चाहें तो आज भी इस माकाम पर पहुंश सकते हैं जहां कब इनकी असलाफ थे इसमें देखो आज हम अपनी आयाश्यों में खो गएं अपने कहा कहा हम अपने आपको भूल गएं लेकिन हमारे दादाने पर दादाने हमारे जो थे बड़ बुदर्ग तो उनने कैसी कैसी कुरबाने दी हैं किती किती मेहनत करिये तो आज जो हमारे इर्द-गिर्द इतने जह है वो जो बुरायां हो रही है वो यही थी कि हमने जह हमें जो चीज़ सिखा गई थे हम सु भूल गएं तो इस मरकरदी खियाल में यह बात करे जा रही गए अब हम हम सही है कि हम जो है वो हम रात को उटकर जो है वो तहजुत पड़े अगर हम अल्ला पाक की अबादत करें जो है हमें किता जो है लितुफ आएगा कभी ऐसा हो कि हमारी आँख खुली हो और को शोशाओ उस तरह पर लिए था है तो हम उटकर अपने आपको याद किया हो तो इस नजम में इक बाल यही कह रहे हैं ठीक है अगर हम अगर हम दुबार मेनत करें अपने आपको उसका बनाट तो फिर हम हमारी वो इस वापिस आ सकती है तो इसका ही मरकजी ख्याल यह था अगर आपके वीडियों अच्छे लगए तो इसको लाइक के जिगा सब्सक्राइक वीडियों का थैंस पर वाचिंग